हाय फ्रेंड्स, welcome करती हूँ आप सभी का आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो लेटेस्ट नोटिफिकेशन के बारे में, जिसमें एक नोटिफिकेशन आया है आंगनवाड़ी डिपार्टमेंट की तरफ से एंड सेकंड जो नोटिफिकेशन आया है पटवारी की तरफ से आ गया है। सो, किस तरह अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है, कौन इसमें कब से कब तक अप्लाई कर सकता है, दोनों के दोनों नोटिफिकेशन के लिए ऑल इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल दोनों ही एलिजिबल है, दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। सो, किस तरह अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, सारा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना और फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो इसी तरह से आप चाहते हैं हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ के साथ, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कर लिया है तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंच जाए। अभी हम बात कर रहे हैं रिक्रूटमेंट की, जो कि एक आंगनवाड़ी डिपार्टमेंट की तरफ से आई है और एक नोटिफिकेशन आया है पटवारी की तरफ से। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है, हर एक क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली वैकेंसीज आई है। तो सारे के सारे मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट इनवाइट किए गए हैं, दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। आपको पता है वैकेंसीज काफ़ी टाइम से नहीं आ रही थी, तो आज बिल्कुल फ्रेश नए नोटिफिकेशन आ गए हैं। आज से अप्लाई करना भी स्टार्ट हो चुका है। सो किस तरह अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, एक एक नोटिफिकेशन का मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले हम बात करेंगे आंगनवाड़ी डिपार्टमेंट के नोटिफिकेशन की, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है, कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे पटवारी के नोटिफिकेशन के लिए, उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, कब से कब तक आपको अप्लाई कर लेना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया गया है। सबसे पहले हम चलते हैं अपने फर्स्ट नोटिफिकेशन के ऊपर, वहाँ पर चल के आपको बताती हूँ किस तरह अप्लाई करना है, कौन कौन सी वैकेंसीज आई हुई है। आप देख सकते हैं हम फर्स्ट नोटिफिकेशन के ऊपर अभी आए हैं, जिसमें वैकेंसीज आई है आंगनवाड़ी वर्कर एंड हेल्पर की वैकेंसीज। अब वर्कर एंड हेल्पर की वैकेंसीज का बहुत टाइम से आप वेट कर रहे थे। बहुत सारे कमेंट्स मेरे पास आते रहते थे कि वर्कर्स की एंड हेल्पर की वैकेंसीज कब आएंगी, तो फाइनली ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है। अप्लाई करना भी स्टार्ट हो चुका है। अप्लाई आपको ऑनलाइन करना है। मोस्टली क्या होता है कि जो आंगनबाड़ी की वैकेंसीज होती है उसमें ऑफलाइन अप्लाई करना होता है, लेकिन इस बार ऑनलाइन अप्लाई करना है, जो कि अप्लाई करना भी स्टार्ट हो चुका है। बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की। इसमें टोटल जो वैकेंसीज आउट की गई है 120 वैकेंसीज आई हुई है। तो अप्लाई करना भी आज से शुरू हो गया है। एज लिमिट की बात करते हैं, एज आपकी मिनिमम 18 है, आप अप्लाई कीजिए। मैक्सिमम 35 प्लस इसके अलावा रिलैक्सेशन आपको दिया जाएगा जो एज़ पर रूल्स रहेगा।
नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। ये जो नोटिफिकेशन है इसके लिए fourth pass, tenth pass and twelfth pass candidate apply कर सकते हैं। ग्रेजुएशन वाले अगर अप्लाई करना चाहते हैं वो ट्वेल्थ बेसिस पे कर सकते हैं। फर्स्ट नोटिफिकेशन की यही एलिजिबिलिटी है, सेकंड की बताती हूँ क्या है, ठीक है। इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो पहले आपका रिटर्न होगा, फिर आपकी इंटरव्यू होने वाली है, उसी के बेसिस पे सिलेक्शन होने वाली है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी, उन्होंने मेंशन नहीं की है, अगर होती तो ये नोटिफिकेशन में मेंशन करते। और सैलरी एज पर रूल्स रहेगी फर्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। इसकी लास्ट डेट जो अप्लाई करने की है आठ फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक आपको अप्लाई करना है। ये वाला अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है, सेकंड वाला है ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड का। सबसे पहले आपका पता है क्या काम है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, उसको आपने पहले अच्छे से रीड ज़रूर करना है। रीड करके अगर एलिजिबल है आज ही अप्लाई कर देना है। अब हम चलते हैं सेकंड नोटिफिकेशन के ऊपर। उसके लिए भी सारे के सारे मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। चलते हैं सेकंड नोटिफिकेशन पर। तो आप देख सकते हैं हम आए हैं सेकंड नोटिफिकेशन के ऊपर। इस नोटिफिकेशन के बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट आ रहे हैं कि अगर हम ऑल इंडिया से अप्लाई करते हैं तो हमारी जॉब लोकेशन क्या रहेगी, वो भी बताऊंगी। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, तो मेल एंड फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज की हम बात करें तो ग्यारह सौ बावन वैकेंसीज है जिनका नोटिफिकेशन आउट हुआ है। पोस्ट नेम की हम बात करें तो पटवारी, जिलादार, क्लर्क, तीन टाइप की वैकेंसीज आई हुई है, जिसमें से वन थाउजेंड नाइन्टी वैकेंसी जो है वो पटवारी की है, जैसे कि कमिटमेंट की गई थी बाय गवर्नमेंट। उसके अलावा जो वैकेंसीज है आप इलेवन फिफ्टी टू में से one zero nine two minus करेंगे तो बाकी जो वैकेंसीज बचती है वो है क्लर्क एंड जिलादार की वैकेंसीज का नोटिफिकेशन है, ठीक है। उसके बाद हम थोड़ा स्क्रॉल करते हैं, इसमें जो आपका रिटन एग्जाम होने वाला है जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप आपका होगा। एप्लीकेशन फ़ी की हम यहाँ बात करते हैं, जर्नल के लिए वन थाउजेंड है, S C B C E W S के लिए टू फिफ्टी है, एक्स सर्विसमैन के लिए two hundred, physically handicapped candidate के लिए फाइव हंड्रेड। पेमेंट मोड जो आपका ऑनलाइन रहेगा, आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग से पे कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं सैलरी की। इसमें आपकी जो सैलरी रहने वाली है नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड से thirty five thousand four hundred per month salary रहने वाली है। ये जो सैलरी है पटवारी एंड क्लर्क की पोस्ट की है, ये जो सैलरी है ज़िलादार की पोस्ट की है। उसके बाद बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। आपने ग्रेजुएशन की है किसी भी डिसिप्लिन में आप अप्लाई कीजिए। लास्ट डेट अप्लाई करने की है ग्यारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक आपको अप्लाई करना है। और इसमें इन्होंने एक कंडीशन रखी है, आपकी जो टेंथ क्लास है वो पंजाबी सब्जेक्ट के साथ पास आउट होनी चाहिए। जैसे जो हरियाणा के कैंडिडेट है या जो पंजाब के हैं, कुछ जे एंड के के कैंडिडेट जिन्होंने टेंथ पंजाबी में की होती है, कुछ राजस्थान के भी होते हैं, तो वो सारे कैंडिडेट यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। पंजाब आपकी इसमें जॉब लोकेशन रहने वाले है। ये ऑनलाइन अप्लाई का लिंक है, ये नोटिफिकेशन का है। इसके अलावा यहाँ पर वीडियो ख़त्म नहीं हो जाती, बहुत सारे नोटिफिकेशन आ रहे हैं अलग अलग स्टेट के, मैं लेकर आती रहूँगी। चैनल जरूर सब्सक्राइब करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.